हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। अब हम बात करेंगे अपने सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग तीन के पार्ट नंबर सेकंड यानी धर्मनिरपेक्षता की समझ के बारे में। यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, तो आप आराम से इस वीडियो को देखिए और अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। कौन सा संविधान सभी धर्मों को अपने तौर तरीके को अपनाने की छूट देता है? तो आप कहोगे भारतीय संविधान। ऑप्शन ब करेक्ट हो गया। हमें सभी धर्मों का करना चाहिए, क्या करना चाहिए? सम्मान करना चाहिए। ऑप्शन अ भरोगे इधर, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, धर्म के नाम पर भेदभाव को रोकने के लिए भारतीय संविधान ने पाबंदी लगाई। किस पे पाबंदी लगाई? तो छुआछूत पर। ऑप्शन स करोगे इधर, ठीक है ना। अगला देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों में देखिए, हिटलर ने हिटलर ने खाली जगह में यहूदियों पर बहुत अत्याचार किए। कहाँ पर? जर्मनी का शासक था, जर्मनी में किए इसने। धर्म को राज्य से अलग रखने की अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है, जिसमें राज्य का कोई धर्म नहीं होता, किसी धर्म का वो पक्ष नहीं लेता। भारत इस बात की मान्यता देता है कि कौन से लोग पगड़ी पहन सकते हैं? सिख धर्म के लोग पगड़ी पहन सकते हैं। भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष हैं। भारतीय संविधान अपने नागरिकों को मौलिक अधिकारों का आश्वासन देता है। अब मैच करिएगा, मिलान। हिटलर जर्मनी से संबंधित सार्वजनिक स्थल होते हैं, पूजा अर्चना, सऊदी अरब, मौलिक अधिकार। अगला देखिए, जिसमें आपको सत्य असत्य बताना है। हमें केवल अपने धर्म सम्मान करना चाहिए, अपने धर्म का सम्मान करना चाहिए, गलत बात, सभी धर्मों का सम्मान करना चाहिए। भारतीय संविधान ने सभी धर्मों को स्वतंत्र स्वतंत्र करना चाहिए, तो भारतीय संविधान में सभी धर्म स्वतंत्र है, करेक्ट। धर्म के आधार पर लोगों के साथ भेदभाव करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। हिंदू धर्म के लोग छुआछूत पर विश्वास करते हैं, सही बात है। और अल्पसंख्यक धार्मिक समुदायों के साथ भेदभाव और उत्पीड़न की घटनाएं कब बढ़ जाती है? ये घटनाएं जब बढ़ जाती है, कब? जब राज्य किसी धर्म का पक्ष लेता है तो ये घटनाएं बढ़ जाती है। जब राज्य भेदभाव करने लग जाता है तब ये घटनाएं बढ़ जाती है। धर्मनिरपेक्षता क्या है? तो धर्म को राज्य से अलग रखने की अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। धर्मनिरपेक्षता का मूल मंत्र क्या है? तो आप कहोगे धर्म से संबंधित किसी भी तरह का वर्चस्व खत्म होना चाहिए, कि धर्म का वर्चस्व किसी भी तरह का वो नहीं होना चाहिए, यही मूल मंत्र है धर्मनिरपेक्षता का। अगला है, भारत में धर्मनिरपेक्षता का नियम क्या निजी स्कूलों में लागू होता है? तो आप कहोगे नहीं, धर्मनिरपेक्षता निजी स्कूलों में नहीं है। आपने देखा होगा कई बहुत सारी स्कूलें होती है जो धार्मिक होती है, ठीक है ना, अपने धर्म के अनुसार शिक्षा देती है।
भारतीय धर्मनिरपेक्षता की नीति को स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय धर्मनिरपेक्षता नीति क्या है कि भारत में राज्य खुद को धर्म से अलग रखता है, यही अपनी नीति है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।